शहद में एक छोटी सी चीज़ मिक्स करके लगाने से आप अनचाहे बालों को रिमूव कर सकते हैं, facial hair को रिमूव कर सकते हैं, इंस्टेंट रिमूव कर सकते हैं, घर पे रिमूव कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं। मेरे को ना बहुत सारी लड़कियों के कमेंट्स आ रहे थे कि दीदी कुछ ऐसी रेमेडी बताओ जो कि बहुत ही ईजी हो, बहुत ही नेचुरल हो, स्किन के लिए सेफ़ हो। तो मैं आ गई हूँ आज आपके साथ यही टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके कि कैसे आप घर पर बहुत ही ईजी, बहुत ही नेचुरल तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से अपने हेयर्स को रिमूव कर सकते हैं, वो भी इंस्टेंट हेयर को रिमूव कर सकते हैं। अगर आपके मोटे बाल हैं, तीखे बाल हैं आपके फेस के ऊपर, तो भी आप इस रेमेडी का यूज़ कर सकते हैं, एक ही बार में रिमूव हो जाते हैं। आपने ध्यान से देखना है कि इस रेमेडी को आपको कैसे प्रिपेयर करना है, बल्कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो आपको कैसी रखनी है। अगर इसकी कंसिस्टेंसी अच्छी नहीं बनेगी तो वो अच्छे से बाल को रिमूव नहीं कर पाएगा। ध्यान से देखिएगा। और इसको महीने में आपको कितनी बार लगाना चाहिए और क्या इसको टीनेजर्स यूज़ कर सकते हैं और क्या इसे स्टोर करके रख सकते हैं, ये आपको तभी पता चलेगा जब आप मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले ना मैं आपको बता दूं, अगर आप परमानेंटली अपने बालों को रिमूव करना चाहते हैं, हमेशा के लिए अपने बालों की जो ग्रोथ है बहुत ज़्यादा आपकी ग्रोथ आती है facial hair remove करने के बाद, उसको स्लो डाउन करना चाहते हैं, मैंने बहुत सारी वीडियोस आपके साथ शेयर की हुई है, ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में facial hair के ऊपर जाके भी देख सकते हैं। और भी ऐसी स्किन केयर, हेयर केयर और facial hair के ऊपर वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपने नहीं किया है। और वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल तो होने वाली है क्योंकि बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी और बहुत ही बढ़िया मेथड आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो लाइक भी ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। तो अभी शुरू करते हैं, लेट्स गो। इसको बनाने के लिए जो आपको सबसे पहले चाहिए होगा वो है हनी, मतलब शहद। शहद की क्वांटिटी यहाँ पे आपको दो चम्मच लेनी है। आप ध्यान से देखिएगा कि इसकी कंसिस्टेंसी आपको कैसी रखनी है ताकि वो अच्छे से बन जाए आपका मेथड। तो आपने यहाँ पे दो चम्मच शहद लेना है, भर के आपने शहद डाल देना, कोई भी ब्रांड का हो वो चलेगा। उसके बाद हम इसमें हम सेकंड ऐड करेंगे वो है लेमन, मतलब नींबू का रस, जो मैं आपको बता रही थी कि शहद में एक चीज़ मिक्स करके आप अपने अनचाहे बालों को रिमूव कर सकते हैं, इंस्टेंट रिमूव कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको चाहिए होगा लेमन। तो इसमें जो लेमन की क्वांटिटी है वो आपको चार चम्मच लेनी है। यहाँ पे मैंने दो चम्मच शहद लिया है और चार चम्मच नींबू का रस डालूंगी इसमें। मैं इसको कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आपको तो जितना आपने शहद लिया है दुगनी क्वांटिटी में आपको नींबू का रस डालना है। फिर इनको आपने अच्छे से मिक्स कर देना है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच हनी और चार चम्मच नींबू का रस ऐड किया है। फिर आपने इसको गैस के ऊपर रखना है ताकि हम इस मिक्सचर को अच्छे से प्रिपेयर कर सकें। जब भी आप ऐसे मेथड्स का यूज़ करते हैं ना, तो आप हमेशा मेरे को काफ़ी कमेंट्स करते हो कि दीदी ये मेथड अच्छे से नहीं बन पाता है, ये जम जाता है या फिर अच्छे से बाल नहीं रिमूव हो पाते हैं। उसका ये एक तो ये रीज़न होता है कि आप बहुत देर तक ऐसे मेथड्स को अपने गैस के ऊपर रखते हो, वो आपका मेथड है वो जल्दी जम भी जाता है और साथ ही अच्छे से नहीं बन पाता है। आपने बहुत देर तक नहीं रखना है और बीच बीच में इसको हिलाते रहना है। जब ये आपको लगेगा कि ये इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी पतली ही रहनी चाहिए, बहुत गाढ़ा अगर आप कर लोगे ना गैस के ऊपर ही तो वो अच्छे से नहीं बाहर रिमूव कर पाता है, बहुत जल्दी ठंडा होकर जम जाता है। जब ये ऐसा आपको दिख रहा है जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ बिल्कुल वैसा बन जाएगा तो आपने गैस को बंद कर देना है। बहुत देर तक गैस के ऊपर मत रखिएगा। फिर आपने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना। बहुत ज़्यादा ठंडा यूज़ नहीं करना है, हल्का गुनगुना होना चाहिए। इसको स्टोर मत ही कीजिएगा तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि जब ये स्टोर करते हैं तो बहुत ज़्यादा ही जम जाता है। आप इसको फ्रेश बना के ही यूज़ करिए। तो मैं इसको अपने फेस के हेयर रिमूव करके आपको दिखाऊंगी। पहले अपर लिप के हेयर रिमूव करके दिखा रही हूँ। हमेशा ऐसे मेथड्स का यूज़ करने से पहले आपको पाउडर ज़रूर लगाना चाहिए। तो आप, मैं इसको फिंगर की मदद से लगा रही हूँ, आपको ठंडा नहीं लगाना है, हल्का गुनगुना ही यूज़ करना है। मैंने जीन्स की स्ट्रिप्स बनाई है, घर पे ही बनाई है, उसी का यूज़ कर रही हूँ। आपने ऐसे ही बालों की डायरेक्शन में लगा के हल्का सा रब करें और अपोजिट डायरेक्शन में जोर से खींचते हुए रिमूव कर लें। इससे आपके चेहरे के जो अनवांटेड है वो रिमूव हो जाते हैं। तो ऐसे आप अपने फुल फेस के हेयर्स को रिमूव कर सकते हैं। तो आप बहुत ही आसानी से सिर्फ नींबू और शहद की मदद से अपने बालों को रिमूव कर सकते हैं, बड़ी ईजिली बाल रिमूव हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस आया और इधर के बाल देख सकते हैं और इधर के देख सकते हैं, बहुत अच्छा ये काम करता है। और टीन एज में मैं कहूँगी कि आप ऐसे अपने हेयर्स को रिमूव ना करें, क्योंकि टीन एज में जो हमारी स्किन काफ़ी सेंसिटिव होती है, कोई इतना एक्सपेरिमेंट नहीं हुआ होता है। टीन एज में आप कोशिश करें कि नेचुरल मेथड्स का ही यूज़ करें, अगर उससे आपको फ़र्क नहीं पड़ता है देन आप कोई ऐसे मेथड्स यूज़ करें। फेस के बालों को रिमूव करने के बाद अपने फेस को नॉर्मल पानी के साथ धो लिया, तो धोने के बाद आप देख सकते हैं कि जो बाल है वो काफ़ी मतलब रिमूव हो गए थे। जब भी आप ऐसे मेथड से अपने बालों को रिमूव करते हैं तो आपको थोड़ा सा रोज़ वाटर हमेशा लगाना है अपने फेस के ऊपर जहाँ पे आपने अपने बालों को रिमूव किया था, क्योंकि रोज़ वाटर जो है वो हमारी स्किन को जो पोर्स ओपन अप हो जाते हैं वो अच्छे से श्रिंक कर देता है। तो ये हमारी स्किन के लिए सेफ़ रहता है। हमेशा facial hair removal करने के बाद आप ज़रूर लगाएं। रोज़ वाटर की जगह पे आप आइस क्यूब भी लगा सकते हैं। अगर आपको रेडनेस की प्रॉब्लम हो जाती है थ्रेडिंग के बाद, वैक्सिंग के बाद, आप थोड़ा सा आइस क्यूब, बर्फ़ का टुकड़ा लेके उसकी मसाज कर सकते हैं तो ठीक हो जाता है। तो ये बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी मेथड था कि घर पर ही आप अपने हेयर्स को रिमूव कर सकते हैं बहुत सिंपल तरीके से। टीन एजर्स में कैसे आप अपने हेयर्स को रिमूव कर सकते हैं, मैंने दो तीन वीडियो आपके साथ शेयर की है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ज़रूर देखिएगा। अगर आप टीन एज में हो तो वो मेथड्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ही ज़्यादा सेफ है और बहुत ही ज़्यादा कमाल के हैं। तो आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रही होगी। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। तो मैं नेहा मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.